नमस्कार, स्वागत है आपका सिद्धि योगा में। मैं हूं योगाचार्य तारा दत्त और सिद्धि योगा की तरफ से आपके लिए लेकर के आया हूं yoga for sinus relief. हमारी इस प्रैक्टिस को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये आपके sinus congestion और उसके रिलेटेड सिम्टम्स को कम करने में मदद करेगा। तो चलिए करते हैं इस प्रैक्टिस की शुरुआत to improve your overall wellbeing and breathe easier with yoga practice. अभ्यास की शुरुआत हम लोग बैठ के करने वाले हैं, तो इसलिए अपनी योग मैट को अच्छे से बिछा लें और पलती मार करके बैठ जाएं। जब पलती मार करके बैठे तो ध्यान रखेंगे कि पैर बहुत ज़्यादा अंदर नहीं लेके जाने हैं आपने, हल्के से बाहर को रखेंगे। उसके बाद आपने अपने कूल्हे की मांसपेशियों को बाहर की तरफ को खींचना है ताकि आपकी सिट बोन ग्राउंडेड हो जाए। फिर आपने अपनी स्पाइन को ऊपर की तरफ को लिफ्ट करना है, शोल्डर्स को पीछे की तरफ को रोल बैक करना है और डाउन करना है। आपके आर्म्स और शोल्डर एकदम से रिलैक्स रहेंगे। अब यहां पर रुकें और मेरे इंस्ट्रक्शंस को ध्यानपूर्वक सुनें। हम लोग करने जा रहे हैं प्राणायाम और यहां पर करेंगे हम लोग थ्री पार्ट ब्रीदिंग, जिसमें हमारा पहला पार्ट होगा एब्डोमिनल ब्रीदिंग, दूसरा होगा थोरेसिक ब्रीदिंग, तीसरा होगा क्लाविकल ब्रीदिंग, जिसे मिला करके कई पुस्तकों में यौगिक ब्रीदिंग के नाम से भी जाना जाता है। तो यहां पर सबसे पहली हमारी ब्रीदिंग है एब्डोमिनल ब्रीदिंग, यानी कि पेट से श्वास को लेना और छोड़ना। उसके लिए आपने अपने एक्टिव हैंड को, यदि आप राइट हैंडेड हैं तो राइट हैंड को अपने पेट के ऊपर रखें, यदि लेफ्ट हैंडेड हैं तो लेफ्ट हैंड को पेट के ऊपर रखें। लंबा धीमा गहरा श्वास आपने नाक से पेट तक लाना है, जिसमें आप महसूस करोगे कि श्वास के साथ में आपका पेट बाहर की तरफ को फूलता चला जा रहा है। यहां पर चेस्ट लिफ्ट नहीं हो रही है, चेस्ट नहीं फैल रही है, आपका पेट फूल रहा है, आपका जो स्टमक है वो यहां पर फूल रहा है, फैल रहा है। जितना लंबा श्वास ले सकते हैं लें, पेट को फुलाएं और श्वास को छोड़ते हुए अब आपका पेट पूरा का पूरा अंदर जा रहा है, हल्का सा ऊपर की तरफ को लिफ्ट हो रहा है। फिर यही प्रक्रिया आपके पेट से श्वास प्रश्वास की चलती रहेगी। इस तरह से अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, करते हैं तो इसको कहते हैं हम लोग एब्डोमिनल ब्रीदिंग या फिर स्टमक ब्रीदिंग। ऑलराइट, अगर ये प्रैक्टिस या फिर मेरी बताई हुई दो और जो प्रैक्टिस मैं बताने वाला हूं वो कठिन हो तो आपने फिर इसे लेट करके ट्राई करना है। हालांकि लेट करके करने के बाद थोड़ा लेजीनेस बढ़ जाती है बॉडी में, फिर भी आपको स्टार्टिंग में आपको जो प्रैक्टिस की जो समझ है वो लेट करके आने वाली है। तो चलिए, सेकंड है इसका थोरेसिक ब्रीदिंग। थोरेसिक यानी कि चेस्ट ब्रीदिंग, जिसमें आपने अपने एक्टिव हैंड को अपने चेस्ट के ऊपर रखना है इस तरह से। दूसरे हाथ को आप पेट के ऊपर रख सकते हैं चाहे तो, या फिर ज्ञान मुद्रा पे बना लें। अब हम लोग यहाँ पे श्वास को नाक से भरेंगे और चेस्ट तक लाएंगे, जिसमें हमारा चेस्ट आगे की तरफ को आएगा, फैलेगा और फूलेगा।
और श्वास को हम लोग चेस्ट के ही द्वारा बाहर को छोड़ेंगे। इस दौरान आपका जो पेट है वो अपनी जगह पर स्थायी रहता है, चेस्ट के साथ हल्का फुल्का ऊपर नीचे आता है परंतु फैलता नहीं जैसे पहले फैल रहा था। इस तरह से श्वास भरी जाती है और इस तरह से छोड़ी जाती है। इस तरह से ये हमारी थोरेसिक ब्रीदिंग हो गई, जिसे हम लोग चेस्ट ब्रीदिंग भी कहते हैं। तीसरी है हमारी क्लाविकुलर ब्रीदिंग, जिसे हम लोग शोल्डर ब्रीदिंग भी कहते हैं। क्लाविकुलर ब्रीदिंग के लिए आपको ये जो क्लाविकल बोन होती है, कॉलर की हड्डी हमारी, इस हड्डी के पास अपने हाथ को लेकर के जाना होता है। तो अपने एक्टिव हैंड को यहाँ लेके जाएंगे, आंखों को बंद करेंगे। अब यहाँ पे जो आपका श्वास है, पहले तो वो आपके चेस्ट तक जाएगा, पेट पे नहीं जाना है, चेस्ट तक जाएगा। फिर आपने श्वास को थोड़ा और भरना है क्योंकि यहाँ स्पेस थोड़ा बचा हुआ होता है श्वास लेने के लिए। हमारे फेफड़ों के तीन हिस्से होते हैं, लोअर, मिड और अपर। पहले श्वास आपके मिड पे जाएगी, फैलेगी और फिर आपके अपर पे जाएगी। इस तरह से वो श्वास जाती है। कभी भी कोई भी एयर कभी भी अगर आप किसी बॉटल में डालते हैं तो वो पहले या तो पहले बॉटम पे जाती है, फिर सेंटर पे फैलती है, फिर ऊपर को उठती है। तो यहाँ पर हमने सेंटर पे डालना है और फिर उसके बाद ऊपर को भरना है। तो ये वाला हिस्सा भरेगा, जिसमें श्वास आपके पहले चेस्ट पे आएगी जो कि कुछ इस तरह से दिखेगी, और उसके बाद आपको शोल्डर की तरफ लेकर के आना है, जिसमें आपके शोल्डर भी धीरे धीरे ऊपर की तरफ को उठते चले जाएंगे। फिर श्वास को धीरे धीरे हम शोल्डर से बाहर निकालेंगे और फिर चेस्ट से। इस तरह से ये प्रैक्टिस आपकी चलती रहेगी। एक लंबा श्वास आपने लेना है जिसमें आपकी श्वास चेस्ट तक आ रही है और फिर उसी को और लंबा लेना है ताकि शोल्डर तक चली जाए। फिर शोल्डर से श्वास को छोड़ना है और फिर बचे हुई श्वास को चेस्ट से बाहर निकाल देना है। इस तरह से आपकी ये क्लाविकुलर ब्रीदिंग हो जाएगी, जिसे हम लोग शोल्डर ब्रीदिंग भी कहते हैं। ऑलराइट, तो चलिए, जैसे कि आपको पहले बताया है, अगर आप प्रैक्टिस करते वक्त आपको लग रहा है कि नहीं अनुभव सही नहीं आ रहा तो पीठ के बल लेट करके करें। इसके अलावा आप चाहें तो जब आप पीठ के बल लेटे हुए होंगे तो पेट के ऊपर हाथ ना रख करके कोई मोटी पुस्तक, कोई बहुत ज़्यादा भारी वस्तु तो नहीं, परंतु थोड़ा ठीक ठाक भारी वस्तु जिसको आप, आप पेट पर रख सकते हैं आरामपूर्वक, उसे रख लें तो आपका ध्यान पेट वाली ब्रीदिंग पर आराम से चला जाएगा। चेस्ट ब्रीदिंग पे उतना मैनेज नहीं हो पाता क्योंकि चेस्ट जब फैलती है तो आ, थोड़ा सा डर रहता है कि वो चीज़ बाहर गिर जाएगी। आ, थोड़ा आपका हाथ पे ही हल्का सा वजन रखना पड़ता है, परंतु पेट पे आप ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। ऑलराइट, स्टार्ट करते हैं साथ में। हम लोग अपने एक्टिव हैंड को पेट के ऊपर रखते हैं, दूसरे हाथ को आप चेस्ट के ऊपर रख सकते हैं या फिर ज्ञान मुद्रा में रख सकते हैं, या फिर दोनों हाथों को ही पेट के ऊपर रख लें। यानी कि एक हाथ आपने पहले रख लिया जो आपका एक्टिव हैंड था और दूसरे हाथ को उसके ऊपर पर रख लिया। आंखों को हम यहां पर बंद कर लेंगे, अपना ध्यान अपने श्वास पे लेके जाएंगे, लंबा धीमा गहरा श्वास लेंगे, नाक से पेट तक लेकर के आएंगे और यहां पर श्वास के साथ महसूस करेंगे कि हमारा पेट जो है वो फूल रहा है और फैलता जा रहा है। और फिर धीरे से जब श्वास को छोड़ेंगे तो हमारा पेट सिकुड़ रहा है और अंदर की तरफ को जाता जा रहा है और हल्का सा ऊपर को भी लिफ्ट होगा। पूरी जब श्वास बाहर आ जाएगी, पूरा एक्सहेल करना है। बहुत अच्छे, इस अभ्यास को करते रहेंगे। लंबा धीमा गहरा श्वास लें लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। फिर से लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। पूरा समय लें अपना श्वास लेने पे, लंबा धीमा गहरा श्वास लें और धीरे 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 ही पेट को फुलाएं फैलाएं, फिर लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। धीरे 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 ही आपका पेट अंदर को आएगा और सिकुड़ेगा, अंदर स्पाइन की तरफ को जाएगा सिकुड़ करके। लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। फिर से लंबा धीमा गहरा श्वास लें। पूरा समय लें ब्रीदिंग करने में, जितना हो सकता पेट को फैलाएं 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 और फिर लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। धीरे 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 श्वास को बाहर निकालें। बहुत अच्छे, धीरे से आंखों खोल लेंगे, हाथों को नीचे ले आएंगे। तो दोस्तों इस तरह से हमने एब्डोमिनल ब्रीदिंग का अभ्यास किया। ऐसे ही आपको कम से कम पाँच से छः बार थोरेसिक ब्रीदिंग यानी कि चेस्ट से श्वास लेनी है, फिर आपने शोल्डर ब्रीदिंग करनी है, शोल्डर से श्वास लेनी है। ऑलराइट, अब यहाँ पर आप वीडियो को रोक सकते हैं और प्रैक्टिस को स्वयं से कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको हाथ की विधि बताई कि एक्टिव हैंड आपका आप चेस्ट पे आ जाएगा, दूसरा हाथ ज्ञान मुद्रा पे आ जाएगा, या फिर दोनों हाथ एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे, और या फिर दूसरा हाथ आप पेट के ऊपर रख सकते हैं कि ये देखने के लिए कि मैं पेट तो मूव नहीं कर रहा हूं। ऐसा ही आपने फिर क्लाविकल करना है। क्लाविकल में एक हाथ चेस्ट पे नहीं आता है, एक या तो पेट पे जाता है और एक यहाँ पर जाता है आपके नेक के पास आता है, दूसरा हाथ या फिर ज्ञान मुद्रा बनाता है। अगर चाहें तो आप दोनों हाथों को यहाँ नेक के पास पर रख सकते हैं, बस जेंटली रखना है आपने, ऐसा नहीं कि आप गले को थोड़ा सा दबा रहे हैं, सफोकेशन आपको फील नहीं होनी चाहिए। ऑलराइट, इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को रोक लीजिए और अपनी प्रैक्टिस को स्वयं से आपने पूरा करना है। जैसी आपकी प्रैक्टिस पूरी हो तो फिर मेरे साथ आगे की प्रैक्टिस को बढ़ाना है। ऑलराइट, आशा करता हूं कि आपने इस प्रैक्टिस को पूरा कर लिया होगा। यहां से आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि यहां से हम लोग आसनों के अभ्यास को बढ़ा रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ विशेष जानकारी यहां पर दे देना चाहता हूं। देखिए, अगर आप काफी लंबे समय से साइनस से जूझ रहे हैं और आप योग से उसका उपाय चाहते हैं, यहां पर ये जो सीक्वेंस है इसमें कोई हमारी ब्रीदिंग है और मूवमेंट है जो आपकी बॉडी को एक वर्किंग उसमें लेकर के आएंगे कि जिससे आपकी जो एनर्जी है आपका बॉडी माइंड कनेक्शन अच्छा होगा और आपकी एनर्जी स्टेबल होने लग जाएगी, कहीं ना कहीं फिर ये आपको फायदा देना स्टार्ट करेगा। परंतु अगर आप एक अच्छा फायदा चाहते हैं और कम से कम समय में फायदा चाहते हैं तो उसके लिए आपको जलनेति, सूत्रनेति, योग में हमारा षटकर्म होता है, षटकर्मों में जलनेति और सूत्रनेति का अभ्यास होता है, वो जरूर करना चाहिए। उससे आपको कम से कम समय में अधिकतम फायदा मिलेगा। इसके अलावा साइनस से जुड़े हुए जो भी परहेज होते हैं मौसम के अनुसार या फिर आयुर्वेद के अनुसार, उन स्टडीज को समझें और वहां से वो ज्ञान लें ताकि आपका जो बेनिफिट है यह आपको कम से कम समय में मिलने लगे। और पंचकर्म में भी कुछ ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं, आयुर्वेद के अनुसार भी कुछ ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जो आपको इस समस्या से दूर करने में आपको मदद करेगी, तो आप उनका भी सहारा ले सकते हैं। ऑलराइट, तो फिलहाल हम लोग करते हैं आसन, क्योंकि आसनों से आपका शरीर खुलता है। जब आपका शरीर खुलता है तो मन खुलता है, और जब आपका शरीर और मन मस्तिष्क खुलने लगता है तब आपकी एनर्जी अच्छी हो जाती है। एनर्जी जब अच्छी होती है तो बॉडी की समस्याएं आधे से ज़्यादा तो वैसे ही खत्म हो जाती हैं। तो चलिए, सबसे पहली प्रैक्टिस हमारी गौ मार्जरी आसन की। उसके लिए आपको इस तरह से टेबल टॉप पोजीशन में आना है, जिसमें आपके हाथ शोल्डर डिस्टेंस पे खुलेंगे और घुटने हिप डिस्टेंस पे खुलेंगे। उंगलियों को अच्छे से फैला लें। फिर यहां से श्वास को भरते हुए आपने धीरे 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 पीठ में आर्च बनाना है, जिसमें आपने टेलबोन को लिफ्ट किया, पेट को नीचे लेकर गए, चेस्ट को नीचे लेकर गए, सिर को ऊपर उठाया। फिर श्वास को छोड़ते हुए धीरे सिर को नीचे लाएं, अपने बटक्स को रोल इन किया, टेलबोन आपकी टक इन होगी, मिड बैक आपकी ऊपर को लिफ्ट करेगी अच्छे से। वापस से आपने श्वास को भरते हुए वही प्रक्रिया की कि जिसमें आपने टेलबोन को लिफ्ट किया, पेट नीचे जाएगा, चेस्ट नीचे और हेड ऊपर। फिर आपने श्वास को छोड़ते हुए सर नीचे, चेस्ट इन होगी, बटक्स रोल इन करेगा, मिड बैक को लिफ्ट करेंगे। बहुत अच्छे, चलिए इसे ही दोहराते रहें। श्वास को भरते हुए बैक में एक अच्छा सा आर्च बनाएंगे, वापस से टेलबोन लिफ्ट होगी, सिर को लिफ्ट करेंगे, बाकी आपकी बैक नीचे जाएगी। श्वास को छोड़ते हुए आपका सिर नीचे जाएगा, बैक ऊपर को लिफ्ट करेगी, टेलबोन टक इन होगी, राउंड शेप में लाएंगे। बहुत अच्छे, फिर से श्वास को भरते हुए बैक में आर्च बनाए, श्वास को छोड़ते हुए अपनी स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के आए। फिर से श्वास को भरें, आर्च बनाए, श्वास को छोड़ते हुए राउंड शेप में लेकर के आए, श्वास भरें, आर्च बनाए, श्वास को छोड़ते हुए राउंड शेप में लेकर के आए, श्वास भरें, आर्च बनाए, श्वास को छोड़ते हुए धीरे से राउंड शेप में लेकर आए। बहुत अच्छे। अब धीरे से यहाँ पे घुटनों को हल्का सा आगे लाएं, घुटनों को मिला लें और धीरे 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 पीछे को आ जाएं। वज्रासन में बैठेंगे, यानी कि अपने हिप को अपनी एड़ियों के पास लेकर के जाएं और इस तरह से जैसे मैं बैठा हूं इस तरह से बैठ जाएंगे। यहां से जो अगला अभ्यास है उसे एक बार ही देख करके समझ लें कि किस तरह से ये अभ्यास है। आपने श्वास को भरते हुए घुटनों के बल आना है पूरा और हाथों को ऊपर लेके जाना है, नीलिंग पोजीशन है हमारी। और श्वास को छोड़ते हुए धीरे से आगे को झुकेंगे, हाथ नीचे रखेंगे और स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के जाएंगे। फिर श्वास को भरते हुए आपने अपनी बैक पे आर्च बनाना जैसे कि पहले किया था।
और फिर श्वास को छोड़ते हुए यहाँ से हम लोग बालासन की स्थिति में चले जाएंगे कि हिप को नीचे ले आए हैं और सिर नीचे रख दिया है। फिर यहाँ से दोबारा से हम श्वास को भरते हुए यही प्रक्रिया को दोहराएंगे, पूरा घुटनों के बल आएंगे नीलिंग पोजीशन में, फिर हाथों को ऊपर लेके जाएंगे और फिर वही रिपीटेशन हमारी चलती रहेगी। ऑलराइट, तो चलिए साथ में प्रैक्टिस को करते हैं। वज्रासन में आ जाएं, लंबा गहरा श्वास लें, सामने को देखें, एक टक एक बिंदु पे अपनी दृष्टि को केंद्रित करें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। अब यहां से श्वास को भरते हुए नीलिंग पोजीशन में आएंगे, हाथों को ऊपर लेके जाएंगे और धीरे से आगे की तरफ को झुकेंगे, हाथ मैट पे रख लें शोल्डर डिस्टेंस पे, श्वास को छोड़ते हुए स्पाइन को राउंड शेप पे लेके जाएंगे। फिर श्वास को भरते हुए बैक में आर्च बनाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए यहाँ से बालासन की स्थिति में जाएंगे, यानी कि अपने हिप को अपने हील की तरफ लेकर के जाएं, बैक को Stretch करवाएं, हाथों को रिलैक्स करेंगे और माथे को नीचे रख देंगे। बहुत अच्छे, चलिए अभी इसी रिपीटेशन को दोहराते हैं। श्वास को भरते हुए धीरे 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 ऊपर आए और घुटनों के बल आ जाएंगे, हाथ ऊपर। श्वास को छोड़ते हुए धीरे से हाथ नीचे आएंगे और स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के जाएंगे। श्वास को भरते हुए बैक में आर्च बनाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए धीरे से बालासन की स्थिति में चले जाएंगे। फिर से श्वास को भरते हुए धीरे से घुटनों के बल आएंगे, हाथों को ऊपर लेके जाएंगे। श्वास को छोड़ते हुए धीरे से हाथ नीचे राउंड शेप में लेकर के आएंगे। श्वास को भरते हुए आर्च बनाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए बालासन की स्थिति में जाएंगे। बहुत अच्छे, एक बार और करेंगे फिर से। श्वास को भरते हुए धीरे से ऊपर आ जाएं, हाथों को ऊपर लेके जाएंगे। श्वास को छोड़ते हुए हाथ नीचे राउंड शेप में ले जाएंगे स्पाइन को। श्वास को भरते हुए आर्च बनाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए बालासन की स्थिति में चले जाएंगे। आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। कुछ क्षण यहाँ पर रुकें और श्वास और प्रश्वास आपका चलता रहेगा। सिर नीचे लाते ही यदि आपकी नाक और भी ज़्यादा बंद होने लगती है तो जब भी आप इस तरह से बालासन की स्थिति में जाएंगे, आपको क्या करना है, इस तरह से आपने मुट्ठी बनानी है, अपने हाथ से दो मुट्ठियां बनाएं और उसके ऊपर अपने माथे को रख लें। बस ध्यान रखें कि आपकी स्पाइन सीधी रहे, चेस्ट को आपको सामने की तरफ खोल करके रखना है, यानी कि चेस्ट आपकी इस तरह से आगे की तरफ को फॉरवर्ड होगी, या फिर कह सकते हैं मैट की तरफ को फॉरवर्ड होगी। यहाँ पे लंबा धीमा गहरा श्वास और प्रश्वास कुछ क्षण तक लेते रहें। लगभग आपको पाँच से दस सेकंड रहना, बहुत लंबा भी नहीं रहना। और फिर यहाँ से हम लोग पेट के बल चले जाएंगे। तो जैसे ही आपका रेस्ट हो जाए, आपको धीरे से अपने पेट के बल आ जाना है।
पेट के बल आने के बाद आपको अपने फोर आर्म यानी कि ये वाला जो हिस्सा होता है आपका हाथ का, इसे ज़मीन पे रखना है। पैर आपके हिप डिस्टेंस पे खुलेंगे और पंजों को अच्छे से Stretch करवाएं, अच्छे से पीछे को खींच लें। आपकी जो फ्रंट थाई है यानी कि जो आपकी क्वाड्रिसेप्स मसल है वो इंटरनली रोटेट करेगी, इसका ध्यान रखें। आपके जो बटक्स हैं वो रोल इन करेंगे, यानी कि आपकी टेलबोन टक इन हो रही है यहाँ पे, प्यूबिक बोन नीचे ज़मीन की तरफ को प्रेस हो रही है। फोर आर्म आपने अच्छे से रखा हुआ है। हल्का सा अपनी एल्बो को और अपने मिड या लोअर रिब के पास पे ले आए और सामने को देखेंगे। श्वास भरें और श्वास को छोड़ते हुए धीरे धीरे सिर को नीचे लेके जाएंगे। पैरों में एंगेजमेंट बना के रखें, यानी कि पैरों को खींच करके रखें आप। श्वास को भरते हुए हम दोबारा से सिर को उठाएंगे और सामने को देखेंगे और श्वास को छोड़ते हुए धीरे से सिर को नीचे लेके जाएंगे। बहुत अच्छे। फिर से श्वास को भरते हुए धीरे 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 ऊपर उठ के आएंगे, जितना हो सकता है चेस्ट को उठाएं, सामने को देखें और चेस्ट को आपने सामने की तरफ भी पुश करवाना है। बहुत अच्छे, रुके रहेंगे अब यहाँ पे, आराम पूर्वक श्वास प्रश्वास चलता रहेगा। इस प्रैक्टिस को हम लोग सालंब भुजंगासन कहते हैं, कई जगह पर इसे मकरासन का प्रकार ही बोल देते हैं, कुछ जगह पर इसे सर्पासन बोल देते हैं, तो कई नाम से ये जाना जाता है। बहुत अच्छे, कुछ श्वास लेने के बाद आपने वापस से सिर को नीचे लेके जाना है और फिर यहाँ पर हाथों को अपने चेस्ट के पास पे लेकर के आए, पीछे से अपने पैरों की उंगली उनको भी अंदर की तरफ को करेंगे टोस को, और हाथों से पुश करते हुए धीरे धीरे ऊपर उठ करके बैठेंगे। जैसे हम पहले बैठे थे वज्रासन की स्थिति में, ऐसे ही बैठेंगे। अब यहाँ पर जो प्रैक्टिस होने वाली है मैं उसका डेमोन्स्ट्रेशन आपको कर देता हूँ, एक बार देख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग साथ में प्रैक्टिस करेंगे। ये एक फ्लो प्रैक्टिस है जिसमें आप पहले जाएंगे बालासन की स्थिति में। अब यहाँ से हम लोग राउंड शेप बनाएंगे अपनी स्पाइन से, जैसे हमने पहले किया था। ये वाली जो पोजीशन होती है हमारी कैट की, इसे बनाएंगे। फिर यहाँ से हमने शरीर को पीछे लेके जाना हल्का सा, और फिर फ्लोर की तरफ को नीचे को लेके जाना है इस तरह से, और पंजों को पीछे को खोलना है, हाथों की पोजीशन एडजस्ट करनी है, इसे अपर चेस्ट के पास बुलाएंगे और फिर श्वास को भरते हुए चेस्ट को उठाएंगे भुजंगासन में। भुजंगासन के बाद आपने हल्का सा चेस्ट को नीचे लेके जाना है ताकि बैक पे लोड ना रहे, और फिर धीरे धीरे आपने इस तरह से उठ करके अधोमुख श्वानासन पे जाना है।
इस तरह से स्थिति दिखाई देती है कि पैर आपके हिप डिस्टेंस पे खुले हुए हैं और हाथ आपके मैट डिस्टेंस पे खुले हैं, उंगलियां अच्छे से फैला रखी हैं आपने, हथेलियों से प्रेस करते हुए शरीर के वजन को आप पैरों के पंजों की तरफ लेकर के जा रहे हो। फिर ये होने के बाद आपने धीरे से अपने घुटनों को नीचे लाना है, श्वास को भरना है और श्वास को छोड़ते हुए धीरे से सिर को, यानी कि आपने अपनी चिन को टक इन करना है चेस्ट की तरफ और मिड बैक को लिफ्ट करना है, जैसा हमने पहले किया था, बस वही स्थिति यहाँ पर मार्जरी की, यानी कि कैट पोजीशन की। और फिर यहीं से ही हम लोग वापस से इस स्थिति में, बालासन की स्थिति में चले जाएंगे। इस तरह से प्रैक्टिस होगी। तो चलिए आप लोग भी तैयारी कर लीजिए, हम लोग साथ में प्रैक्टिस को करने जा रहे हैं। सामने को देखेंगे, श्वास को भरेंगे, मुस्कुराएंगे और श्वास को छोड़ते हुए धीरे धीरे हाथों को आगे लेकर के जाएंगे। पूरा माथा नीचे लगाने का प्रयास करें, लगा सकते हैं तो, नहीं तो जितना जा सकते हैं उतना ही जाएं। अब यहां से श्वास को भरते हुए आपने उठना है और चिन को टक इन करना है, मिड बैक को लिफ्ट करना है, राउंड शेप पे लेकर आना अपनी स्पाइन को, टेलबोन भी टक इन होगी। बहुत सुंदर। अब यहां से हमने हल्का सा अपनी बॉडी को पैरों के पंजों की तरफ को शिफ्ट करना है, सामने को सिर उठा के देखना है, श्वास को भरना है और धीरे से जमीन की तरफ को जाना है। बहुत अच्छे। हाथों को एडजस्ट कर लें, अपर चेस्ट के पास पे ले आए या फिर मिड, और फिर धीरे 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 चेस्ट को ऊपर उठाएंगे। श्वास को छोड़ेंगे पहले और दोबारा से श्वास को भरते हुए चेस्ट को उठाएं और फिर यहां से हल्का सा चेस्ट को नीचे लाएंगे, श्वास को रोकेंगे और पुश करेंगे, अपने हिप्स को ऊपर उठाएंगे और श्वास को छोड़ेंगे। ये स्थिति हमारी अधोमुख श्वानासन की, जैसे कि मैंने पहले बताई, जिसमें आपके हिप पूरा ऊपर को उठे हुए रहते हैं, घुटने उठने सब उठे हुए हैं आपके, आपके पैर हिप डिस्टेंस पे खुले हैं और आपके हाथ जो है वो शोल्डर डिस्टेंस पे खुले हैं। उंगलियां अच्छे से फैली हुई है, हथेली से दबाव बना के शरीर का वजन पैरों की तरफ ले जाने का प्रयास करें। घुटनों को आप चाहें हल्का सा मोड़ लें, परंतु अपनी सिट बोन को जितना हो सकता है ऊपर की तरफ को लिफ्ट करना है। यदि इस स्थिति में आते ही नाक बहुत ज़्यादा बंद लग रही है तो सिर को उठा करके सामने को देखें, नीचे को ना देखें। बहुत अच्छे। दोबारा से यहाँ पर श्वास भरेंगे। श्वास भरने के बाद धीरे से घुटनों को नीचे लाए के जाएंगे, पंजों को पीछे से खोलेंगे, श्वास को छोड़ते हुए वापस अपनी स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के जाएंगे, जिसमें आपकी चिन टक इन होगी, टेलबोन टक इन होगी, मिड बैक लिफ्ट कर। और फिर यहाँ से आपने बालासन की स्थिति में चले जाना है। प्रैक्टिस को आप समझ गए, थोड़ा सा फास्ट करते हैं। रेडी? तो चलिए श्वास को भरें, राउंड शेप में लाएं अपनी स्पाइन को, श्वास को छोड़ें, जैसे जैसे पूरा राउंड शेप में आ जाए श्वास को छोड़ते चले जाएं। फिर यहाँ से आपने श्वास को भरते हुए ज़मीन की तरफ को जाना है नीचे, जैसे हम लोग पहले गए थे, और श्वास फिर छोड़ दें नीचे जाने के बाद। फिर श्वास को भरते हुए चेस्ट को ऊपर लिफ्ट करना है, धीरे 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 अपना समय लेते हुए करें। और फिर श्वास को छोड़ते हुए हल्का सा चेस्ट को नीचे लेके जाएं या फिर पूरा लेके जा सकते हैं। फिर श्वास को भरना है और रोकना है। रोकने के बाद फिर आप पुश करेंगे और धीरे धीरे अपने हिप्स को ऊपर उठाते चले जाएंगे, घुटने भी आपके ऊपर उठेंगे। अधोमुख श्वानासन की स्थिति है। फिर आप श्वास को छोड़ते हुए शरीर का जो वजन है वो पैरों की तरफ लेके जाएं, हथ-, हथेली से प्रेस करके शरीर के वजन को पैरों की तरफ लेके जाएं। बहुत अच्छे। अब श्वास को भरते हुए घुटनों को नीचे लाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए स्पाइन को राउंड शेप में लेकर के जाएंगे, जिसमें चिन टक होगी, मिड बैक लिफ्ट होगी। और फिर धीरे से श्वास को भरेंगे, धीरे धीरे अपने हिप्स को नीचे लाएंगे और श्वास को छोड़ते हुए धीरे से बालासन की स्थिति में चले जाएंगे। बहुत बढ़िया। एक बार और करेंगे इसी अभ्यास को, तैयार हो जाए। श्वास को भरेंगे, धीरे से शरीर को आगे की तरफ को शिफ्ट करेंगे। श्वास को छोड़ते हुए अपनी स्पाइन को राउंड शेप में लाएंगे। श्वास को भरते हुए धीरे से शरीर को नीचे जमीन की तरफ लेकर के जाएं और श्वास छोड़ दें। फिर श्वास को भरते हुए धीरे से चेस्ट को ऊपर उठाएंगे। श्वास को छोड़ते हुए नहीं उठाना, भरते हुए उठाना, तभी आपकी बैक में सेफ्टी भी रहेगी, आपको बेनिफिट मिलेगा और हानि नहीं होगी। और फिर श्वास को छोड़ते हुए चेस्ट को नीचे ले आए। फिर यहां से श्वास को भरते हुए हथेली से प्रेस करें, अपने हिप को पूरा ऊपर उठाएं और श्वास को छोड़ते हुए अपने हाथों से दबाव बनाएं और शरीर के वजन को पैरों की तरफ लेके जाएं। आप चाहें तो घुटनों को मोड़ सकते हैं, सिट बोन को ऊपर की तरफ को जितना हो सकता है उठा करके रखने का प्रयास करें। फिर श्वास को भरते हुए धीरे से घुटनों को नीचे लेके जाएं। श्वास को छोड़ते हुए स्पाइन को वापस से राउंड शेप में ले आएं और फिर श्वास को भरें, बॉडी को सेंटर पे लाएंगे और धीरे से अपने हिप्स को नीचे हील पे लेके जाएंगे। श्वास को छोड़ेंगे और आगे को झुकते चले जाएंगे बालासन की स्थिति में। बालासन में आकर के कुछ क्षण रुकें, आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें, लंबा धीमा गहरा श्वास छोड़ें। ब्रीदिंग आपकी चलती रहेगी। बहुत सुंदर। अब धीरे से उठ करके बैठेंगे। हम लोग करने जा रहे हैं अर्धमत्स्येंद्र आसन। अर्धमत्स्येंद्र आसन के लिए आपने अपने पैरों को इस तरह से सामने करना है। इसके बाद हम लोग अपने लेफ्ट लेग को राइट हिप के पास लेके जाएंगे अंदर की तरफ से, और राइट लेग को, राइट फुट को खासकर उठा करके लेफ्ट थाई के बगल पे लाएंगे इस तरह से। यदि आप किसी कारणवश ऐसे नहीं कर पाते हैं तब आपने अपने लेफ्ट लेग को पूरा स्ट्रेट करके सामने रखना है और राइट को खाली राइट लेग को ही क्रॉस करना है इस तरह से। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। इसके बाद जो आगे की विधि है वो कुछ इस तरह से है। स्पाइन को सीधा करें, जितना हो सकता है ऊपर की तरफ को लिफ्ट करेंगे। हालांकि शरीर का वजन आपको अपने एक ही तरफ के हिप की तरफ को लगने लगेगा, विच इज़ नॉर्मल, मतलब ऐसा होता है। अगर आपके हिप पहले से ही अनइवन है और ऐसे करने से आपके बैक पे प्रेशर आ रहा है तो तब आपने नीचे से कोई गद्दी, तकिया या कुशन या फिर योगा का ब्लॉक आपके पास होगा, उसको लगा करके उसके ऊपर पे बैठे हैं। ऑलराइट, तो इससे आपको एक बैलेंस और स्टेबिलिटी मिल जाएगी नीचे से। स्पाइन को सीधा करेंगे, श्वास को भरेंगे, बाएं हाथ को ऊपर उठाएंगे, श्वास को छोड़ते हुए हाथ को सामने की तरफ को धीरे से Stretch करेंगे, कोहनी को मोड़ते हुए पैर को पकड़ लें अच्छे से और इसे अपने चेस्ट की तरफ को खींचें। आपका जो दाहिना हाथ है वो पीछे जाएगा, फिंगर कप शेप में आएगी। श्वास को भरते हुए स्पाइन को जितना हो सकता है ऊपर को लिफ्ट करेंगे, श्वास को छोड़ते हुए चेस्ट को पीछे की तरफ को रोटेट करेंगे और धीरे धीरे पीछे को देखेंगे। फिर श्वास को भरते हुए धीरे से सामने की तरफ को देखेंगे। आपने बाएं हाथ को उठाएंगे, दाहिने हाथ को उठाएंगे, श्वास को छोड़ते हुए हाथ नीचे। अब हम लोग पैरों को बदल देंगे, जिसमें हमारा नीचे वाला पांव होगा दाहिना यानी कि राइट लेग और ऊपर वाला होगा हमारा बायां यानी कि लेफ्ट लेग। स्पाइन को सीधा रखेंगे, श्वास को भरते हुए अपने दाहिने हाथ को ऊपर उठाएं, श्वास को छोड़ते हुए आगे को Stretch करेंगे और फिर कोहनी को मोड़ते हुए पैर को पकड़ लें और चेस्ट की तरफ को खींचें। स्पाइन को जितना हो सकता है ऊपर को लिफ्ट करेंगे, अपने बाएं हाथ को पीछे लेके जाएं, फिंगर कप शेप में आएगी। श्वास को भरते हुए स्पाइन को ऊपर को लिफ्ट करना है, श्वास को छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने चेस्ट को पीछे की तरफ को रोटेट करवाते जाना है और पीछे को देखना है। और रुकेंगे यहाँ पे, आराम पूर्वक लंबा धीमा गहरा श्वास लें। बहुत सुंदर, एक अच्छे से Stretch के बाद यहाँ पे आपने श्वास को भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर को उठाना है, चेस्ट को उठाना है, चेस्ट को लिफ्ट करें, लिफ्ट करें, लिफ्ट करें और श्वास को छोड़ते हुए धीरे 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 हाथ आप नीचे ले आएंगे। अब यहाँ से आपने नॉर्मल क्रॉस लेग में बैठ जाएं, हाथों को पीछे लेके जाएं और उंगलियों को पीछे से बांधें, यानी कि इंटरलेस करने का प्रयास कर नहीं कर सकते हैं तो हाथों के बीच में कोई रस्सी इत्यादि रख सकते हैं। फिर उसके बाद हाथों को पीछे को खींचे, चेस्ट को लिफ्ट करें, जितना हो सकता है अपनी चेस्ट को आपने एक्सपेंड करना है इस तरह से, और सिर को हल्का सा उठा लें ऊपर की तरफ को, हाथों को और जितना हो सकता है अच्छे से Stretch दें और Stretch दें और Stretch दें, जितना आप कर सकते हैं आरामपूर्वक। और ब्रीदिंग करते रहें, श्वास लें, श्वास छोड़ें, श्वास लें, श्वास छोड़ें। बहुत अच्छे। अब धीरे से हाथों को नीचे लेके आ जाएंगे और फिर हम यहाँ से पीठ के बल लेटने जा रहे हैं।
धीरे धीरे आपको पीठ के बल लेटना है और लेटने के बाद आपने आनंद बालासन की स्थिति पर आना है। इसके लिए क्या करेंगे आप, इस तरह से पैरों को मोड़ लेंगे। आप पैर आपने फैला रखे हैं और आप यहाँ से घुटनों को पकड़ रहे हैं। आनंद बालासन की पूरी स्थिति कुछ इस तरह से दिखाई देती है कि आप आउटर एड्स को पकड़ लेते हैं। ये इसका एक प्रकार है जिसमें आप पैरों को उठा के रखते हैं और हाथ आपके घुटने या फिर शिन बोन पे होते हैं और फिर आप अपने आप को दाएं से बाएं, बाएं से दाएं लुढ़काते हैं। इस तरह से आपने अपने शरीर को एक तरफ से दूसरी तरफ लुढ़काना है। ब्रीदिंग आपकी चलती रहेगी, श्वास प्रश्वास लेते रहें। बहुत अच्छे, अब धीरे से बीच में आ जाएंगे। अब यहां से अपने पैरों को नीचे ले जाएं और दाहिनी तरफ पलट करके उठ के बैठना है आपने। बैठने के बाद हम लोग करने वाले हैं भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास। भस्त्रिका प्राणायाम एक एक्टिव ब्रीदिंग टेक्निक है जो आपके अंदर एनर्जी को जनरेट करती है, हीट को जनरेट करती है और उससे आपके जो, जो आपके एनर्जी, एनर्जेटिक जो ब्लॉकेजेस हैं और जो आपके दोष हैं वात पित्त कफ, उनको बैलेंस करने में ये बहुत ही मदद करता है। तो कहीं ना कहीं आपको ये भस्त्रिका प्राणायाम इस आपका जो ये साइनस जो दोष है, जो ये प्रॉब्लम आपको चल रही है, उसको कम करने में मदद करेगा। प्रैक्टिस को हम लोग पांच राउंड में करेंगे। हालांकि मैं आपको यहाँ पर विधि बतला दूंगा, बाकी फिर आपने ये स्वयं से इस प्रैक्टिस को करना है, विधि को अच्छे से समझ लें। तो पांच राउंड में ये विधि होगी, हर राउंड में यही हमारी विधि चलेगी और हर राउंड के अंदर हमने स्टार्टिंग में सिर्फ पंद्रह से बीस श्वास लेनी है। फिर जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी, क्योंकि ये जो प्रैक्टिस है एक दिन की प्रैक्टिस आपको इफेक्ट नहीं देगी, आपको इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू करना होगा। तब आप कुछ समय बाद जाकर के इसमें इसके प्रभाव को अपने शरीर पे देखना शुरू करेंगे। तो जैसे जैसे आप इसको डेली प्रैक्टिस करेंगे तो हफ्ते दो हफ्ते के बाद फिर आप हर राउंड के अंदर अपनी जो काउंटिंग है ब्रीदिंग की वो बढ़ा सकते हैं। हालांकि पहले एक बारी मैं पूरी विधि समझा देता हूं, फिर आपके लिए आसान होगा कि जो मैं आगे बता रहा हूं वो किस तरह से होगा। तो कैसे हम लोग करते हैं भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम को कराने के करने के कई सारे प्रकार हैं, कई सारे टीचर लोग कराते हैं, जिसमें मैं आपको दो विधियां बताऊंगा, दोनों में से कोई भी आप एक विधि को चुन सकते हैं। पहली विधि है जिसमें आप पेट से श्वास अंदर और बाहर लेते हैं, जो कि कुछ इस तरह से दिखलाई पड़ती है। भस्त्रिका प्राणायाम में आप हंड्रेड परसेंट इनहेलेशन करते हैं, हंड्रेड परसेंट एक्सहेलेशन करते हैं, और वो भी एक्टिवली।
इस तरह से ये प्रैक्टिस चलती है जिसमें आप पेट को फुलाते हैं, पेट को अंदर लेके जाते हैं। हालांकि मैं डेमो, डेमो के टाइम पे मैंने थोड़ा फास्ट कर लिया, परंतु जब आप इस प्रैक्टिस को करेंगे तो आपको इतना फास्ट नहीं करना है, आपको लगभग दो ब्रेथ इन वन सेकेंड करना है और या फिर आपको one breath in one second करना है। One breath in one second जो है ये इसकी हायर लेवल की प्रैक्टिस होती है। Two breath in one second यानी कि दो ब्रेथ लेना है एक, एक सेकेंड के अंदर, वो एक नॉर्मल लेवल की प्रैक्टिस आती है। फिर अगर आप अगर आप मतलब ये है कि थोड़ा आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है, थोड़ा ठीक हो गए, तब आप तीन ब्रेथ जा सकते हैं, परंतु उसका बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होता जितना स्लो जाने में होता है। बस इतना है कि अगर आप स्लो जा रहे हैं और आपको पेट में क्रैम्प्स पड़ रहे हैं, आप बहुत जल्दी थक जा रहे हैं, तब आप थोड़ा फास्ट जा सकते हैं, अन्यथा प्रयास करें कि स्लो जाएं। ऑलराइट, मैं एक बारी पूरा आपको करके दिखलाता हूं, ध्यानपूर्वक देखिएगा। ये हमारी पहली विधि है। स्लो में ये कुछ इस तरह से सुनाई देगी। ऑलराइट, अब चलते हैं हम लोग दूसरी विधि की ओर। इसकी दूसरी विधि में हम लोग श्वास चेस्ट से लेते हैं, चेस्ट या अपर चेस्ट के पास से हम लोग श्वास को लेते हैं और इसमें हम लोग श्वास को भरते हुए हाथों को बगल से फैला लेते हैं इस तरह से, और श्वास को छोड़ते हुए हाथ सामने को ले आते हैं, जैसे हम लोग ताली बजाते हैं ना, इस तरह से पास लाते हैं और सिर को नीचे लेके जाते हैं, जो कि प्रैक्टिस कुछ इस तरह से दिखलाई देती है। इसमें क्या हो गया, आपका बॉडी फुल बॉडी मूवमेंट हो गया विद आर्म और साथ में ब्रीदिंग, तो इससे बॉडी में एनर्जी और अच्छे से सर्कुलेट होती है। इसी विधि को आप हाथों को ऊपर नीचे ले जा करके भी आप कर सकते हो। फिलहाल आपको मैंने ये वाला हिस्सा इसका बताया, आप इस तरह से आप इसे कर सकते हो और या फिर आप इसकी पहली विधि चुन सकते हो। और कितना करना है हमें, पांच राउंड में करना है। हर राउंड में कितना श्वास लेना है, ये होगी दो, ये होगी तीन, तो सांस लेना छोड़ना ये एक हो गया, ये एक श्वास हो गई। तो ऐसे ही आपने पंद्रह से बीस के बीच में करना है। यदि उसके उस बीच में आपको ज्यादा डिजीनेस आने लगे तो तुरंत रुक जाएं और अपनी नॉर्मल ब्रीदिंग में आ जाए, ज्यादा ज्यादा फोर्स ना करें। तो फिर हो सकता है कि आपको हर राउंड में आठ से दस ही श्वास लेनी हो या उससे कम। अपने अनुसार आप इसकी काउंटिंग को घटा और बढ़ा सकते हैं प्रत्येक राउंड में। और एक राउंड से दूसरे राउंड में जाने के लिए अगर आपको नॉर्मल कुछ ज़्यादा फील नहीं हो रहा, कोई चक्कर नहीं आ रहे हैं, हार्ट बीट भी नॉर्मल है, तो ज़्यादा टाइम ना लें, लगभग पाँच छः नॉर्मल श्वास लें, यानी कि पाँच सेकंड रुकें और फिर दूसरा राउंड शुरू कर दें, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, ऐसे करके खत्म कर दें। यदि हार्ट बीट ज़्यादा बढ़ रही है, ज़्यादा रिलैक्सेशन चाहिए तो रुकें, फिर दूसरा राउंड शुरू करें। यदि प्रॉब्लम ज़्यादा है, हो सकता है स्टार्टिंग में, क्योंकि आप हो सकता है कि आपकी जो फिजिकल एबिलिटी है वो इसको, इस प्राणायाम को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है आपकी, या जो आपकी मेंटल आपका कनेक्शन है बॉडी के साथ वो, वो कनेक्शन वीक होने के कारण से या आपकी ब्रीदिंग वीक होने के कारण से ये प्राणायाम आपको सुटेबल नहीं हो पा रहा है तो आपने इसे दो या तीन राउंड तक करना है मैक्सिमम, फिर रुक जाना है। ऐसी डेली डेली एक, दो या तीन तक जाएं, फिर रुक जाएं। आप देखेंगे हफ्ते दस दिन के बाद आप आराम से तीन के बाद दो से तीन भी जा पाएंगे, तीन से चार भी कर पाएंगे और चार से पांच पे भी चले जाएंगे टाइमली। आपको इसको ग्रो करना है अपनी प्रैक्टिस के अंदर, तब आप देखेंगे कि इसके जो लाभ हैं आपको पूर्ण रूप से मिलने लगेंगे और इसे कहते हैं हम लोग भस्त्रिका प्राणायाम। ऑलराइट, तो चलिए मैं आपको यहाँ पर पूरा समय देता हूँ, यहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस को खुद से कर सकते हैं। इस प्रैक्टिस के बाद दोस्तों आपने अंत में शवासन जरूर करना है, तब जाकर के आपकी ये प्रैक्टिस पूरी कंप्लीट होगी। शवासन को आप नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हैं और इसको थोड़ा और विशेष बनाने के लिए, इस ये पूरी प्रैक्टिस के लाभ को और बढ़ाने के लिए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपने अपने पैरों को दीवार पर रखना है और पीठ के बल लेट जाना है। इस तरह से यदि आप रिलैक्सेशन करेंगे या शवासन करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। और जब आप शवासन करें तो आपने कम से कम पाँच से दस मिनट करना है और उसे बढ़ा करके आप पंद्रह से बीस मिनट तक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ही आपकी पूरी प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगी। तो ये थी हमारी प्रैक्टिस। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बतला दिया है कि ये आसन और प्राणायाम का समूह बनाया गया है। फिलहाल ये एक ऐसी प्रैक्टिस है जो आपकी बॉडी की एनर्जी को बढ़ा देगी और आप आ, आपको साइनस को कम करने में आपकी मदद करेगी। अगर आप कम टाइम में ज़्यादा बड़ा इफेक्ट चाहते हैं तो उसके लिए आपको षट क्रियाओं का ज्ञान प्राप्त करना होगा, वहां से वो नॉलेज लेनी पड़ेगी और उनको ऐड करेंगे तो वो आपको कम समय में ज़्यादा इफेक्टिव लगेगी या आपको ज़्यादा लाभ देगी। उसके अलावा आयुर्वेद में भी इसके कुछ उपचार हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। फिलहाल ये जो प्रैक्टिस है इसे डेली ज़रूर करना, क्योंकि ये प्रैक्टिस आपको सिर्फ साइनस ही नहीं ठीक करेगी, ये आपकी ब्रीदिंग कैपेसिटी को बढ़ाएगी। आपके श्वसन तंत्र से रिलेटेड अगर आपको कोई इश्यूज अभी वर्तमान में है या कभी फ्यूचर में हो सकता है, उसके भी चांसेस खत्म कर देगी। उसके अलावा आपकी स्पाइनल फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाएगी, उसके अलावा आपके आर्म्स और शोल्डर की फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ को बढ़ाएगी, आपको बहुत सारे कलेक्टिव बेनिफिट देगी। ये प्रैक्टिस कहीं ना कहीं आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इंप्रूव करेगी। तो इसीलिए इस प्रैक्टिस को डेली करना, भले आप कोई और उपाय भी कर रहे हो या करें, पर इस प्रैक्टिस को आप छोड़ना नहीं, इसे डेली करना। अभी तक के लिए इतना ही, लेता हूं आप लोगों से अलविदा, नमस्कार।